कांग्रेस की राष्ट्रीय प्रवक्ता प्रियंका चतुर्वेदी शनिवार को Jaipur में थी, जहाँ पर उन्होंने पिंक सिटी प्रेस क्लब में पत्रकारों के साथ चाय पर चर्चा की। इस दौरान चतुर्वेदी ने कहा कि आज पीएम नरेंद्र मोदी के कारण ही दो जूनियर मोदी, नीरव मोदी और ललित मोदी देश से बाहर आराम फरमा रहे हैं और केंद्र सरकार हाथ पर हाथ धरे बैठी है। चतुर्वेदी ने राज्य और केंद्र सरकार को महिला विरोधी बताया और कहा कि महिला पत्रकारों से यौन उत्पीड़न मामले में दोनों सरकारों की चुप्पी इन्हें दिखाती है। उन्होंने राज्य सरकार को भ्रष्टाचारी बताते हुए कहा कि कांग्रेस की सरकार बनते ही 100 दिनों में प्राथमिकता से इन मामलों की जाँच करवाई जाएगी और सीएम पर लगे परिवारवाद मामलों को भी जाँच करवाई जाएगी। उन्होंने अमित शाह को चाणक्य बताने के सवाल पर कहा कि उनकी चाणक्यगिरी कर्नाटक में नहीं चली, लेकिन चतुर्वेदी ने शाह को पीआर में अव्वल बताया। तो वहीं पीएम को चोर बोलने के सवाल पर प्रियंका चतुर्वेदी ने कहा कि भाजपा नेताओं ने कहा था कि इटालियन मां खूनी पंजा 40 लाख की गर्लफ्रेंड। उन्होंने आरोप लगाया कि राफेल डील के मामले में पीएम मोदी जवाब नहीं देकर जिम्मेदारी से नहीं बच सकते। सर्जिकल स्ट्राइक पर प्रियंका चतुर्वेदी ने कहा कि कांग्रेस को सेना पर पूरा भरोसा है और भारतीय सेना सर्जिकल स्ट्राइक नहीं कही। सर्जिकल स्ट्राइक नहीं नहीं, पाक को कराची या इस्लामाबाद जाकर भी करारा जवाब दे सकती है, लेकिन मोदी सरकार सेना के नाम पर भी राजनीति कर रही है। रॉबर्ट वाड्रा पर लगे आरोपों पर चतुर्वेदी ने कहा कि आज तक एक भी आरोप साबित नहीं हुआ और भाजपा के सभी आरोप बेबुनियाद ही साबित हुए। सचिन पायलट के बाहरी होने पर उन्होंने कहा कि वे भी यूपी से हैं, लेकिन महाराष्ट्र से उन्हें अपनाया है और आज वे महाराष्ट्र के भी हैं, क्योंकि उनके लिए देश अहम है और जनता का प्यार सर्वोपरि। कांग्रेस की बैठकें फाइव स्टार होटलों पर होने से लेकर भी उन्होंने भाजपा पर ही निशाना साधा और कहा कि मिलने वाले फंड को लेकर सवाल पूछे।
सबसे पहले तो ऐसा बहुत हमने स्पष्ट किया है कि सारे टिकट डिस्ट्रीब्यूशन ये सब का जो डिसीजन है वो कि, राज्य से आएगा, स्टेट से ही आएगा। अगर आज स्टेट और सेंटर मिलकर हर हर कैंडिडेट पे या कुछ ऐसे कैंडिडेट्स पे सलाह मशवरा करते हैं, मैं मानती हूँ कि ये तो बहुत ही एक डेमोक्रेटिक प्रोसेस है। और क्योंकि ये मेरे अधिकार क्षेत्र के बियॉन्ड है, हर स्क्रीनिंग कमेटी और हर स्क्रीनिंग कमेटी के चेयरपर्सन को इतनी जिम्मेदारी दी गई है कि वो ये निर्णय ले सकते हैं। हो सकता है कुछ कैंडिडेट्स पे राय मशवरा हो, कंसल्टेशन हो, मैं नहीं मानती हूँ कि वो।